दूर संचार वाहिनी आईटी वीपी के पदाधिकारियों ने 20 किलूमीटर पैदल चल कर दिया स्वक्षिता अभ्यान का संदेश आज राजीव लोचन शुकल उपमाहने रिक्षक दूर संचार वाहिनी शुपुरी के निर्देशन में आईटी वीपी के पदाधिकारियों ने 20 किलूमीटर पैदल चल कर स्वक्षिता अभ्यान का संदेश दिया ज़रान दूर संचार वाहनी भारत तिबबस सीमा पुलस बलके समस्च पदाधिकारियों के द्वारा आज़ादिकामरत महतसब के थायत दूर संचार वाहनी परिसर से वांकरी हन्मान जी के मंदिर तक पदियातरा का आयज़न किया गया साथी सक्षिता अभ्यान के रूप में मंदिर के अन्य और मंदिर परिसर की साफ सफाई की आखिर में राजीव लोचन शुक्ले उपमार एरिक्षन दूर संचार वाहनी ने अवगत कराया कि आम सस्त और उजवान बने रहेंगे जब हम फिट रहेंगे अपने आसपास के वातवरन को सक्षित बनाए रखने पर ध्यान देंगे साथिया आमजन को फिटनेस और सक्षिता का संदेश उन्होंने दिया